Hello Dosto, welcome back to knowledge update YouTube channel. दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, जब भी आप नया फ़ोन लेते हो, जैसे कि ये मैंने आज ही फ़ोन लिया और इसमें अभी नया फ़ोन लेने के बाद आपका जो gmail id था, जो पुराने वाले फ़ोन में gmail id था, वो gmail id आपने क्या किया, वो फ़ोन में जल्दबाज में रजिस्टर्ड कर दिया, मतलब कि सारा डिलीट कर दिया। लेकिन आप जब नया फ़ोन लेते हो, नया फ़ोन लेने के बाद यूट्यूब में जाते हो, यूट्यूब में जाने के बाद आप यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करते हो तो आपका ईमेल एड्रेस लगता है। अगर आप कहीं प्ले स्टोर पर जाते हो, प्ले स्टोर से भी यहाँ पे करने के लिए आपको एक ईमेल एड्रेस चाहिए। अगर आप जीमेल करना चाहते हो, किसी को मेल करना चाहते हो, तब भी आपको, आपको एक ईमेल एड्रेस बनाना पड़ेगा अगर आप नया फ़ोन लेते हो तो। तो आपको क्या करना है, आप क्या करते हो, एक गलती करते हो कि आप क्या करते हो, जो नया ईमेल आईडी है वो बनाते हो। लेकिन क्या आप जानते हो, इस वीडियो को देखने के बाद आप अगर फ्यूचर में कभी भी नया फ़ोन लेते हो या लेना चाहते हो, उसके बाद जो पुराने वाले gmail id है उसका अगर आईडी पासवर्ड आपको नहीं पता, फिर भी वही पुराने वाले इंस्ट-, जो, gmail id है उसको फिर से वापस रिकवर कर सकते हो, आपके फ़ोन में लॉगिन कर सकते हो नया फ़ोन में। तो कैसे यहाँ पे आएगा, जैसे जीमेल पे आते हो, जीमेल ऐप पे आओ, आने के बाद न्यू इन जीमेल आपको गॉट it पे क्लिक करना होगा। उसके बाद ऐड एन ईमेल एड्रेस, तो यहाँ पे ऐड एन ईमेल एड्रेस में क्लिक करो। उसके बाद गूगल आएगा, गूगल अकाउंट पे क्लिक कर दो और जैसे ही गूगल अकाउंट पे क्लिक कर दोगे उसके बाद चेकिंग इन्फो आएगा। ध्यान से देख लो। तो आपको करना क्या होगा, इसी चेकिंग इन्फो में यहाँ पे ईमेल एड्रेस मांगेगा। तो आपको तो याद नहीं है आपका ईमेल एड्रेस क्या है, क्योंकि आप जो इतने मतलब बुजुर्ग आदमी हो या आपका ईमेल इतना पढ़े लिखे नहीं हो कि आपको इतना पता नहीं है। लेकिन इस वीडियो को ध्यान से देखो। तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पे नीचे देखो फॉरगॉट ईमेल का ऑप्शन देख रहे हो, तो आपको नीचे वाला जो फॉरगॉट ईमेल है, फॉरगॉट ईमेल पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे फ़ोन नंबर पूछा जाएगा, तो आपका जो फ़ोन नंबर है, जो जियो नंबर है या कोई भी नंबर है, तो आपको अगर आपके फ़ोन में दो सिम है तो पहले जियो सिम से सिलेक्ट करो। तो आपका जो जियो सिम है, जैसे मेरा जियो सिम मैं देता हूँ, तो आपका जो जियो सिम है ना दोस्तों, आपका जियो सिम जो सही सिम नंबर है वो डालना है। जैसे मैंने क्या किया, फॉरगॉट ईमेल पे क्लिक किया, उसके बाद phone number, find your email, आपका जो फ़ोन नंबर है डालना है, उसके बाद नेक्स्ट कर लेना है। ठीक है, नेक्स्ट कर लेने के बाद आपको व्हाट्स योर नेम, आपका क्या नाम था, आपका क्या नाम से आपका फुल नेम आपको डाल देना है। जैसे मैं आसिफ ज़मन डाल दिया, जैसे मेरा फुल नाम ये है, और आपको भी फॉरगॉट ईमेल डालने के बाद फ़ोन नंबर डालने के बाद आपका नाम से नेक्स्ट कर लेना है। जैसे ही दोस्तों नेक्स्ट कर लोगे उसके बाद दिखेगा this may take a few minutes, मतलब आपके इस फ़ोन नंबर से कितना अकाउंट है गूगल में, gmail अकाउंट है जो पुराने वाले फ़ोन नंबर, पुराने वाले फ़ोन में था, तो आपको सेंड कर देना है। जैसे गेट वेरिफिकेशन आएगा आपका इस फ़ोन नंबर से, तो एक ओटीपी आएगा। तो आपको करना क्या होगा, थोड़ा टाइम इंतजार करना होगा। इंटर the code, जो आपका फ़ोन नंबर है वो ऑटोमेटिकली ये कोड इंटर हो जाएगा, अगर नहीं हो तो कर लेना है। उसके बाद ध्यान से देखो, जो कि select an account to sign in, जो कि मेरे इस फ़ोन नंबर से दो अकाउंट है। जैसे कि एक है पैसा वेबसाइट न्यू, उसके बाद है Z Asif five seven four nine. जैसे कि देख रहे हो ये कोई भी दोस्तों फेक नहीं है। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो दो नंबर का जो है ये मेरा जो पुराना वाला फ़ोन था, पुराना वाला फ़ोन में ये ईमेल एड्रेस था, मुझे याद है, मेरा प्रोफाइल पे आया है, जो कि देख सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, इसी जो Z Asif five seven four nine मेरे ईमेल पे क्लिक करता हूँ, तो आपको भी आएगा, आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको पूछा जाएगा इंटर योर पासवर्ड, जो कि आपको तो ईमेल आईडी पता चल गया है, लेकिन आपको पासवर्ड भाई पता नहीं है। तो आपको यहाँ पे ये जो पासवर्ड है ना, आपको यहाँ पे पासवर्ड वाला ऑप्शन में जो फॉरगॉट पासवर्ड है, फॉरगॉट पासवर्ड में क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप फॉरगॉट पासवर्ड में क्लिक कर दोगे, उसके बाद आएगा दिस अकाउंट रिकवरी, उसके बाद गेट वेरिफिकेशन कोड, आपको, आपको यहाँ पे जो टेक्स्ट वाला ऑप्शन है, टेक्स्ट वाला ऑप्शन में क्लिक कर देना होगा। और टेक्स्ट वाला ऑप्शन में जैसे क्लिक कर दोगे, उसके बाद फिर से आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा। तो और जैसे कि यहाँ पे मेरे इस दूसरे फ़ोन नंबर पे एक ओटीपी आ चुके हैं, जो कि वो न, दूसरा नंबर था, देख सकते हो। तो मैं इस ओटीपी को डाल देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो six eight four double nine, हाँ six eight six eight four double nine four, तो मैं डाल देता हूँ फोर। उसके बाद मैं नेक्स्ट कर लेता हूँ। तो आपको भी आपका कोई ना कोई नंबर पे ओटीपी आ जाएगा। उसके बाद welcome back, you can update password and new forgotten. तो आपको यहाँ पे करना क्या होगा, अपडेट पासवर्ड कर सकते हो। अपडेट पासवर्ड में आप क्लिक कर दो। अपडेट पासवर्ड में क्लिक कर देने के बाद जो है आप यहाँ पे नया पासवर्ड एक दे देना है, ठीक है। उसके बाद कन्फर्म करना है, तो मैं यहाँ पे एक नया पासवर्ड देता हूँ। और दोस्तों जैसे ही मैं नया पासवर्ड दे दिया, उसके बाद आपको भी आपको नया पासवर्ड एक सिलेक्ट करना है और ये पासवर्ड जो भी आप दोगे एक खाता कलम में सेव कर लेना है। पासवर्ड पे क्लिक कर दिया, उसके बाद नेवर लॉस योर कॉन्टैक्ट्स, उसके बाद डोंट टर्न ऑन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद I agree पे आपको दबा देना होगा। जैसे ही दोस्तों आप I agree पे दबा दोगे, उसके बाद दोस्तों I agree पे दबा देने के साथ साथ देख सकते हो यहाँ पे आपका अकाउंट आ जाएगा। उसके बाद टेक मी आउट टू जीमेल पे क्लिक कर देना होगा, उसके बाद अलाउ कर देना होगा। उसके बाद आपका पुराने वाला जो भी फ़ोन है, पुराने वाले फ़ोन के जीमेल का जो भी जीमेल है आपको यहाँ पे दिखेगा। उसके साथ साथ दोस्तों अभी जो है आप यहाँ पे अगर गूगल प्ले स्टोर पर जाओगे तो प्ले स्टोर से भी आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे कैरम पुल अगर मैं इंस्टॉल किया तो इंस्टॉल हो रहा है। क्योंकि क्यों इंस्टॉल हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे मेरा आइडिया आ गया। उसके बाद अगर मैं यूट्यूब पे जाता हूँ, यूट्यूब पे जाके कोई भी वीडियो पे अगर मैं आ, वीडियो को देखना चाहता हूँ तो किसी भी वीडियो को देख के मैं वीडियो पे आ, देख सकते हो, यहाँ पे वीडियो देख के कमेंट भी कर सकता हूँ। तो इसी तरह से दोस्तों जो है आप आपके फ़ोन में जो नया फ़ोन है, naye phone me purane वाले जो gmail id है उसको वापस इसी तरह से ला सकते हो। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो, उसके साथ ऑल दबा दो ताकि इसी तरह का मज़ेदार मज़ेदार ट्रिक आपको मैं बता सकूं और आप अकेले ही सब कुछ आप अकेला आपका बॉस बन सको।